नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस चैनल Dhoop Dhunuchi Aarti में। दोस्तों आज हम बात करेंगे अनुवासन के विषय में, यानी कि धूप अनुवासन के विषय में। वैसे आ, मैंने आप लोगों को इस विषय में पहले भी कई बार जो है इसके बारे में मैंने चर्चा किया है इस विषय के ऊपर, पर चैनल में जैसे कि नए नए लोग जुड़ते जाते हैं तो वो उन विषयों को जो है थोड़ा सा एक नए तरीके से थोड़ा समझना चाहते हैं, यानी कि उस विषय से वो उतना परिचित नहीं होते हैं। पुराने वीडियो तो वो देखते हैं, पर वो ये भी चाहते हैं कि उसके विषय में भी जो है थोड़ा सा जानकारी और ज़्यादा अगर दिया जाए उन्हें, तो इसलिए जो है कई समय कई सारे पुराने विषयों के ऊपर भी जो है अपडेट वाले ये सारे वीडियो बनाने पड़ते हैं। तो एक तरीके से ये एक नया वीडियो ही है, क्योंकि अनुवासन के ऊपर इस तरह से इतना जो है खुलकर मैंने वीडियो पहले उतना नहीं बनाया है। धूप अनुवासन आ, किसे कहा जाता है? तो धूप अनुवासन का मतलब अगर हम शब्दकोश के अर्थ में ले, संस्कृत शब्दकोश में धूप अनुवासन, अनुवासन का अर्थ होता है, अनुवासन होता है धूप से धूप धूप से वासित करना, यानी कि कुछ सुगंधित जो धूम्र आदि होते हैं उससे जो है भगवान को वासना, वासना मतलब जो होता है वासित करना, सुगंधित करना जिसे कहा जाता है, उसे जो है अनुवासन कहा जाता है। धूपन, धूपन भी कहा जाता है, इस प्रक्रिया को जो है धूपन भी कहा गया है। तो शब्दकोश के अगर अर्थ में ले तो सुगंधित जो धूम्र जो है, और जो सुगंधित धूम्र है उससे वासित करना, अर्थात जो है सुगंधित करना। असल में जो है अगर कहा जाए तो सुगंधित करना, तो धूप वासित करना, धूपन करना और वासना, धूप वासना, अर्थात जो है धूप सुगंधित वाले, सुगंधित वाले होना चाहिए। ये धूम्र जो है ये धूप धूम्र ही होना चाहिए। सुगंधित वाले धूप धूम्र से जो है वासना, वासित करना, धूपन करना, तो एक ही विषय है ये। तो सुगंधित धूम्र से जैसे हम भगवान के सामने धूप आदि प्रज्वलन करते हैं ना, तो यही जो है जब हम भगवान के श्रृंगार आदि के समय जो है, आप देखिएगा ये वैष्णव कई सारे मंदिरों में ये किए जाते हैं, शाक्त मंदिर में भी है। जैसे कि दक्षिणेश्वर मंदिर में जब चार बजे के समय जब जो है मंदिर खोला जाता है, शाम के समय जो है, शाम के आरती के संध्या आरती जिसे कहा जाता है, शायान्य, यानी कि शाम के आरती के पहले जब मंदिर खोला जाता है, चार बजे मंदिर खोला जाता है। जो सर्दी का समय होता है उस समय साढ़े तीन बजे जो है मंदिर खुलता है, और जो गर्मी का समय होता है शिवरात्रि के बाद से जो है चार बजे जो है काली पूजा से लेकर शिवरात्रि तक दक्षिणेश्वर मंदिर जो है वो साढ़े तीन बजे खोलता है। और शिवरात्रि के बाद से जो है काली पूजा यानी दीपावली तक का जो है एकदम चार बजे खुलता है मंदिर, जो है चार बजे खुलता है। तो जो फोर पी एम यानी कि शाम को जो चार बजे खुला जाता है मंदिर, तो उस समय माता को जो अच्छे तरीके से पुष्प आदि से सजा कर जो है माँ की माला आदि परिवर्तन करके माँ को धुना दिया जाता है, यानी कि धूप दिया जाता है। हमारे यहाँ पर लोकल भाषा में उसे धुना देना कहते हैं। धुनुची में जो धूप प्रज्वलन करके दिया जाता है, तो उसमें मुख्यतः क्योंकि धुना होता है तो इसीलिए उसे धुना कहते हैं या फिर धुनुची धूप कैसे हैं कहते हैं। तो धुनुची धूप या धुना से जो है माँ को धूप वासित किया जाता है उस समय। पहले के जब मैं बचपन में जाता था तो तब देखता था कि माँ के सामने वो धूप जो है प्रज्वलित रहता था एकदम संध्या आरती के पहले तक। पर अभी जो है उतना नहीं होता है क्योंकि मंदिर में भीड़ आदि भी बहुत बढ़ गया है, ये कारण से जो है। तो ये जो है, ये जो श्रृंगार के माँ को जो है, जैसे हम आ, सेंट आदि लगाते हैं ना एक प्रकार से कपड़े आदि पहनकर, तो ये भी जो है एक प्रकार का वही प्रक्रिया है। ये प्राचीन सेंट वाला प्रक्रिया है, मतलब प्राचीन सेंट वाले प्रक्रिया। ये रजवाड़ों के वहाँ भी आप लोगों को देखने को मिलेगा, जो राजपुताना में हो या कई सारे जो राज जो रजवाड़े हैं वहाँ पर भी आपको देखने को मिलेगा। वैष्णव मंदिरों में खासकर ये नियम बहुत सुंदरता से देखे जा सकते हैं कि वहाँ पर जो है गुग्गुल चंदन आदि, कपूर गुग्गुल चंदन आदि धुना सुर धूप से जो है भगवान को ये धूप वासित किए जाते हैं जब श्रृंगार आदि किए जाते हैं। इसे धूप विलास भी कहा जाता है। असल में जो लौकिक तौर पर जो है इसे धूप विलास कहा जाता है। विलास का अर्थ होता है भगवान जो है उस धूप आदि सुगंध से जो है हम भगवान को आनंद प्रदान कर रहे हैं, तो आनंद प्रदान कर रहे हैं। और इसे ही जब जो है थोड़ा सा और अगर सही तरीके से कहा जाए इस विषय को ही, तो उसे धूप अनुवासन, इसे अनुवासन कहा जाता है। तो इसे धूप अनुवासन या अनुवासन कहा जाता है, मतलब धूप विलास ही अनुवासन है। जब असल में मंत्र आदि में प्रयोग होता है, जब उपचार विधि में जब जो है निवेदन किए जाते हैं, तो वो जो है अनुवासीन धूप कहा जाता है, अनुवासीन धूप कहा जाता है। तो अनुवासीन धूप अर्थात जो है जिस धूप से हम आपके अनुवासित, आपको अनुवासित यानी कि धूपित कर रहे हैं, धूप वासित कर रहे हैं, आपको आनंद प्रदान कर रहे हैं। एक धूप निवेदन जैसे कि धूप दीप, वो जो है एक पंचोपचार के, पंचोपचार के जो है धूप निवेदन हो रहा है, धूप आरती जैसे हो रहा है, धूप नैवेद्यम जैसे हो रहा है एक, उसी तरीके से धूप अनुवासन यानी कि ये जो धूम्र जो प्रदान हम कर रहे हैं, जो धूप निवेदन आदि है, वो असल में जैसे कि प्राणवायु के प्रतीक रूप में हम दे रहे हैं। जो हम आरती कर रहे हैं तो वहाँ पर पंचवायु का विषय हो रहा है, नैवेद्यम दे रहे हैं तो वो भोग के तौर पर दे रहे हैं। ये जो अनुवासित हम कर रहे हैं भगवान को, ये भगवान के आनंद विलास के लिए दे रहे हैं, अर्थात जो है भगवान के आनंद प्रदान के लिए ये धूप जो है हम उन्हें दे रहे हैं। जगन्नाथपुरी में भी ऐसे कई सारे नियम आदि है, जैसे भगवान को चंदन का श्रृंगार कराया जाता है, पुष्प का श्रृंगार कराया जाता है और धूप आदि जो है उस समय उन्हें इस प्रकार से धूप वासित किए जाते हैं, अनुवासन किए जाते हैं। तो धूप विलास ही जो है वो जब और थोड़ा सही तरीके से कहा जाएगा तो वो अनुवासन है। भगवान के सामने हम श्रृंगार आदि के समय जो धूप प्रज्वलन करके रख रहे हैं भगवान के आनंद के लिए जो है, वही जो है वही जो है धूप अनुवासन है, अर्थात अनुवासीन धूप। उपचार निवेदन के समय जो है आप लोग प्लेलिस्ट में देखिएगा, मैंने अनुवासन धूप किस प्रकार से निवेदन किया जाएगा, आ, मतलब जो उपचार विधि में निवेदन की जो प्रक्रिया है वो भी मैंने पूरी तरीके से विधिवत आप लोगों को बता, आप लोगों के लिए जो है मैंने वो वीडियो बना दिया है, आप लोग उसे ज़रूर देखिएगा, उससे जो है आप लोगों को और भी ज़्यादा अच्छे तरीके से ये विषय समझ में आ जाएगा। तो अनुवासेन धूप अर्थात भगवान को सुगंध से धूप जो है, धूप आदि सुगंध से, धूप धूम्र सुगंध से जो है आनंद प्रदान करना, वही जो है धूप अनुवासन है। तो मुझे लगता है आप लोगों को ये विषय समझ में आ ही गया है दोस्तों कि जब हम भगवान की श्रृंगार मतलब पुष्प, गंध पुष्प आदि से जैसे हम आ, क्या करते हैं, जैसे आ, हम लोग अगर खुद के अगर आ, सोचे तो वहाँ पर जैसे हम ड्रेस आदि पहनने के बाद सेंट आदि से जो है अपने आप को सजाते, तो भगवान को भी जो है, यह हमारी आदि परंपरा है, यह हमारी प्राचीन परंपरा है, ये जो धूप वासित करने का, ये अनुवासन करने का, तो भगवान को भी ये हम सुगंधी सुगंधित आनंद प्रदान कर रहे हैं। अर्थात भगवान को पुष्प आदि से, श्रृंगार आदि से बहुत सुंदरता से सजाकर जो है अब हम जो है ये जो धुनुची धूप प्रज्वलन करते हो, ये जो है ये आपको चंदन धूप, गुग्गुल धूप, यही सारी धूप ही जो है आपको अनुवासन में देना होगा। आप जो है अगरबत्ती आदि बिल्कुल प्रयोग नहीं कर सकते। अनुवासन धूप अर्थात जो है अगरुकाष्ठ के धूप जो है, ये सारे जो है ये अनुवासन के धूप है, ये सारे जो है ये अनुवासन के धूप है, अर्थात भगवान को सुगंधित धूम्र से जो है आनंद हम प्रदान कर रहे हैं। उनकी श्रृंगार आदि करा के आप मंत्र आदि से अगर आप अनुवासन नहीं भी करना चाहते तो आप जो है जब भगवान के अपने श्रृंगार आदि कराए, अपने कपड़े आदि, जैसे माँ की हमने जो है वस्त्र पहनाया, उसके बाद हमने फूल आदि से माँ को सजाया, माल्य आदि से बहुत सुंदरता से हमने सजा, उसके बाद इस तरह से जैसे कि देखिए मैंने तीन जो यहाँ पर धूप पात्र रखे, तो इस प्रकार से तीन ना हो कम से कम एक ही, एक ही सही। तो ऐसे जब हम धूप, ऐसे सुगंधित धूप जब प्रज्वलित कर रहे हैं यहाँ पर जो है, तो ये जो है ये सुगंध में आनंद प्रदान कर रहे हैं हम, अर्थात भगवान को ये सुगंध विलास दे रहे हैं। तो यही जो है अनुवासन है। भगवान को, माता को श्रृंगार आदि करा के, या फिर ठाकुर जी को जो है श्री लक्ष्मी नारायण को हो, जानकी रघुनाथ को हो, आ, क्या जो भी आपके आराध्य है, उन्हें आप बहुत सुंदरता से श्रृंगार आदि कराने के बाद इस तरीके से जब धूप प्रज्वलित करके सही विधि से, और अनुवासन का धूप ना बहुत तेज नहीं होना चाहिए, मीडियम वाला अगर रहे तो, मतलब उससे मीडियम वाले अगर धूम्र हो तो वही सबसे ज़्यादा सही होता है, क्योंकि हम आनंद प्रदान करते हैं। तो आनंद प्रदान में एक बार में ही बहुत सारा धुआं नहीं होना चाहिए। ये विषय भी जो है हर विधि का ना अपना अपना एक तरीका होता है। हम लोग कई समय जो है इन सारे विषयों को उतना ध्यान नहीं रखते हैं, बस करने के लिए करते हैं, पर यही सारे अगर हम बहुत सही तरीके से निष्ठापूर्वक करें तो एक अनंत आनंद मिलता है। तो धूप अनुवासन जो है यही विषय है कि भगवान को श्रृंगार आदि कराते हुए इस प्रकार से धूप प्रज्वलित करते हुए उन्हें जो है सुगंध आनंद प्रदान करना, धूप वासित करना, धूपन करना, तो यही जो है धूप अनुवासन है। तो मुझे लगता है आप लोगों को धूप अनुवासन की ये विषय जो है समझ में आ गया है। अगर आप लोगों का कोई सवाल आदि है मुझसे इस विषय में तो आप लोग मुझे कमेंट्स करके, मेल करके बोल सकते हैं। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।